अब तक हमने देखा कि कैसे हम लोग weights को यूज करके कैसे किसी भी element की present होने का use कर सकते हैं implicit weights को कैसे use करते हैं explicit को और fluent weights को कैसे use करते हैं fluent words जैसे हमने जाना कि किसी element के थोड़े time के बाद जैसे कि Ajax calls होती है उन सबकी visibility के time पे use होते हैं इसके लावा एक और अच्छा feature है selenium का जो एक requirement भी अपने आप में जब भी हम एक SSL enabled websites या web pages के पास जाते हैं तो हमने कई बार errors देखे होंगे जो हमें websites को खोलने नहीं देते for example अगर मैं एक website खोलता हूँ cacert.org अब यहाँ पर मुझे एक error दिया गया your connection is not private और यह सब certificate मांग रहे है basically SSL certificate मांग रहे हैं तो यह error मुझे मिलता है लेकिन आगे मैं इसे proceed करूँगा तो यह आगे चल जाएगा क्योंकि इससे अपने अभी certificate हो जाएगा और वो अंसे website पर चला जाएगा लेकिन अगर मुझे यह काम selenium से करना होगा तो यह मैं click करके तो नहीं कर पाऊंगा ऐसे इसके लिए हम लोग different तरीके से depending upon the browser वो तरीक तरीका बदल जाता है वो हम use करते हैं पहले हम एक फिर से main method बनाएंगे driver object लेकिन यहाँ पर driver object जो हमने बनाया chrome driver का chrome driver के constructor में एक argument जाएगा एक desire capabilities क्लास होती है इसके object का नाम हम देते है SSL capability इसका एक set capability है फिर हम एक capability type है हमारी एक accept xsl certificates और इसकी value है true तो मैं यह कह रहा हूँ एक decide capability class का object बनाया उस object को मैंने कहा कि मेरी जो capability है उसमें SSL certificates को accept करने के लिए true कर दो और उसको pass कर दो यहाँ पर अब इसके बाद मैं मैं जब उस URL पर जो मेरा यह URL है इस पर navigate करूंगा तो यह अपने IP वो website मुझे खौल के देदेगा देखें यहाँ पर मुझे error नहीं आया आ ऐसी हम लोग Firefox और IE के लिए कर सकते हैं पर उसमें जो तरीका है वो थोड़ा different होगा देखते हैं वो कैसे होगा Firefox खोला ऐसी अगर आपको Firefox driver में change करना है या IE driver में change करना है तो आपको simply एक let's say हम IE driver में चले जाते हैं और यहाँ पर यह website देते हैं तो आपको उस case में कुछ नहीं करना होता कोई आपको property set नहीं करनी है let's say मैं यहाँ जाता हूँ इसे navigate करेंगे अपनी website के उपर और साथ की साथ मैं Firefox पर देखता हूँ क्या यह error मुझे वहाँ भी आ रहा है तो यह Firefox पर error आया same error जिसमें वह कह रहा है कि आगे आप जा सकते अगर आप यह इनेबल कर देंगे अभी मैं आई पर navigate कर रहा हूँ तो यहाँ पर भी मेरे पास यह कह रहा रहा है आई पर आपको कुछ नहीं कर रहा है आपको simply is continue to this website पर क्लिक करवाना है आप जैसे यहाँ पोस्ट है है उसके बाद आप इसे inspect करेंगे डवलपर टूल खोलिए डवलपर टूल से आप इसको inspect करके इसके ID है override link तो simply आप इसके बाद driver.findby.id और मेरी ID है override link और उसे करेंगे click और जैसे यह click होगा अपने आप ही next page पर चला जाएगा आई के साथ यह बहुत simple है तो हम इसके साथ आगे नहीं कर रहे हैं अब हम देखते हैं कि firefox के साथ कैसे है यह firefox के case में आपको same चीज़े करनी है web driver तो आप बनाएंगे ही जैसे पहले बनाते हैं लेकिन यहाँ पर change जो आएगा वो आएगा firefox profile मालनों की मेरी एक profile बनाते हैं जो हमने desired capabilities use किया था उसकी जगा हम यहाँ पर firefox profile चो यूज करेंगे और firefox profile में इसको क्या कहेंगे set accepted untrusted certificates to true ऐसे ही set assume untrusted certificate issuer to be true और इसके बाद जब इसे खोलेंगे तो यह अपने आप खुल जाएगा like अगर आप इसे ऐसे खोल रहे है तो अब यह आपको error दे रहा है तो अब आप इसे execute करेंगे तो यह normal window connect करेगा browser खोलेगा और website पर navigate हो जाएगा अब यह website पर navigate हो गया तो हमने देखा यहाँ पर एक exception है बट अभी के लिए इसे ignore कर सकते हैं यह कुछ और भी मांग रही है बट अभी के लिए हमारा काम हो गया हम इसमें और certificates हम चाहें तो firefox में add कर सकते हैं तो basically अभी हमने देखा कैसे हम desired capabilities से chrome में handle करते हैं firefox profile से हम firefox में handle करते हैं आई के लिए बहुत simple है simple क्लिक से कर सकते हैं यह जो firefox profile और desired capabilities है यह आगे बहुत ही काम आएंगी इनसे हम सिरफ इतना ही नहीं और भी बहुत चीज़े कर सकते हैं for example आगे जब हम grid पढ़ेंगे तो grid में देखेंगे कि कैसे इनको use करते हैं तो अभी के लिए इतना ही thank you आगेचे में जचना ह्वागेव उड़े ल्ह। Sबसे क्यों आगें अभी